हेलो एवरीवन इन दिस वीडियो वी विल दिसक्स पोईट्री जिसका नाम है लुकिंग फॉर आ करजन ओन आस्वेंग और यह जो पोईट्री है इस इनका वर्ड कुछ और जा रहा है और यह एक कह सकते हैं शिक्ष्वालिटी फिजिकल रिलेशन इंटिमेशन इस से रिलेट 1929 और इनकी डेथ हुई थी 1995 में इनका बोल्ड हुआ था मसूर में और सीव एजुकेशन फ्रॉम मसूरी और यह USA से इनकी एजुकेशन भी थी जो हाइर एजुकेशन थी और इन्होंने यूनिवर्स्टी ओफ शिकागो में अपना एक कह सकते हैं लाइफ का एक इंपोर्ट लेटेड ट्रैंसलेट भी किया था इन्होंने लिखा भी था इंगेश और कनाड़ा की लेंगविज में अप्र दैट इन्होंने ट्रांसलेशन भी किया था अगर इनको आवोर्ट की बात करें तो इनको मिला था A.K. Ramanujan work on the folklore of India as well folklore जैसे कि आप जानते होंगे आपका M.E.C. जो 16 है वो भी folklore से रिलेटिड है तो इन्होंने folklore पे भी अपना काम किया था And he known for his strict and spare style for his technique इनकी जो poems थी, his poem reward readers who is willing to be patient, who are willing to be examined his poem and exact opening और ये कुछ अजीब तरीके के events को assemble करते हुए नजर आते थे जैसे कि इनकी इस poetry में भी mention है ये जो poetry है इसको ज़्यादा लंबी नहीं है तो start करते हैं line to line after that हम इसमें इसकी poetry device को भी cover करेंगे When she was four or five, she sat on a village swing ये जो poem है ये third point of view से लिखी गई है, third narration point of view से लिखी गई है जो point है वो बोलते हैं वो चार-पांच साल की थी और वो बैठी थी कहाँ पे village swing पे जो गाँ में जूले होते हैं वहाँ पे And her cousin six or seven set himself against her और उसका cousin यहाँ पे रामानुजन ने first person में बात ना करके third person में बात कर रहे हैं वो अपनी ही बात कर रहें क्योंकि यह जो cousin है यह रामान विजन खुद हैं तो बोलते हैं कि जो उसका cousin है वो six or seven year का था और वो बैठा था उसके साथ Against her Against her का मतलब है कि एक तो होता है side side बैठना जैसे कि हम school में या colleges में एक ही bench पे दो friends बैठते हैं एक होता है against बैठना मतलब आमने सामने बैठना अब एक ही जूला है उस पे आमने सामने कैसे बैठ सकते हैं आप समत सकते यहां पर बता दिया है कि जो उनकी position है वो खुदी एक sexually position से बैठे हुए है यह poem के wordings थोड़े से sexual की तरफ जाएंगे sexuality की तरफ so आप इसे connect कर लिजे I can't say anything क्योंकि यह poetry लिखी किस तरीके से है वो क्याते है ना poet कुछ भी लिख सकता है so this is the thing with every lunge of the swing she felt him in lunging pits of her feelings in lines में जो four lines है that is related to the sexually relation को दिखा दिया यहां पे lunge means होता है धक्का मारना पुश करना तो जब वो swing चल रहा है जो जूला आ रहा है जा रहा है जैसे आपने swing को देखा होगा तो यहां पे poet बताते हैं she felt him वो उन्हें महसूस कर रही थी in lunging pits of her feelings कि swings पर वो जो sexuality वाली feeling है उसको feel कर रही थी और यहां पे यह देखने की बात भी है कि इस तरह का जो relation होता है वो cousins के बीच में Indian society में नहीं होता है जैसा इस poetry में डाला गया है बत यहां पे उन communities की बात हो रही है जहां पे cousins के बीच में इस तरह के relations हो जाते हैं इंफिक्ट शादी भी हो जाती है so I don't want to take the name of any community but according to the poetry I am explaining अगी की lines है and afterward we climbed a tree she said not very tall but full of leaves like those of a figret and we were very innocent about it so afterward और थोड़े देर बाद जुले के बाद we climbed मतलब यहां पे हम दोनों कहां चड़ गए एक tree पे चड़ गए and she said और उसने कहा not very tall but full of leaves और वो जो पेड़ है वो बहुत लंबा तो नहीं था but full of leaves था उसमें बहुत सारे पत्ते थे यहां पे यह जो leaves और trees की बात की गई है यह जो आपके Bible में जो Adam Eve का fall हुआ था वहां पे जो tree का concept था कि वो garden of Eden में थे Adam और Eve और उन्होंने fall खा लिया था जिसे God ने खाने को मना किया था और यहां पे जो leaves का example दिया है उस जैसे garden of Eden में trees में leaves थे उन्हीं की तरह यह पेड था जिसमें बहुत पत्ते थे और यह दोनों उसमें उसी तरह छुप गए थे जैसे कि garden of Eden से leaves लेकर Adam और Eve ने अपने जो उनके genital organs थे या you can say that जो private organs थे उनको उन्होंने धका था और human का fall हुआ था यह उसके साथ connect किया गया है अब देख सकते हैं कहां से कहां पर अपनी poetry को ले जा रहे हैं अब आगे बोलते हैं like those of a fig tree fig tree मतलब उसी tree की तरह जो बड़ा था और जहां से Adam और Eve का fall हुआ था जिसकी leaves का मैंने भी एक्जामपल दिया and we were very innocent about it और हम दोनों बहुत innocent थे इन सब के बारे में किन सब के बारे में about the sexual relation about the intimation about you know जो भी हुआ उसके बारे में हम बहुत innocent थे अब innocent की बात ये भी है क्योंकि अगर कोई four five year की girl है और six seven year का boy है तो definitely they are innocent don't know exactly what they are doing और क्या उनको करना चाहिए तो इस पारे में है अब बाद जो है वो present पे shift हो जाती है the speaker speaker मतलब जो हमारे writer है वो बोलते है now she looks for the swing in cities with 15 shops and tries to be innocent about it अब वो she looks मतलब कि उस लड़की की बात कर रहे है अपनी cousin की बात कर रहे है कि वो देखती है वैसा ही एक swing जो की शहर में हो क्योंकि अब वो लड़की क्या है अब ये दोनों बड़े हो गए है and the girl जो जिसकी बात करते है वो बड़े शहर में रहती है तो वो शहर में भी क्या देखती है एक ऐसा swing देखती है ऐसा शहर है इतना बड़ा शहर है जिसमें 15 districts है और दुबारा से innocent बनने की कोशिश करती है it means that she searched different cities for a similar tree and swing और similar tree और swing से वो जो उसकी physical desire है sexual desires है उसको यहाँ पे code किया है हमारे point ने this alludes to her desire for an innocent yet fulfilling sexual experience such that she has when she was a child कि जब वो बच्ची थी जिस experience को उसने फिल किया था she wants to live in that experience again not only on the crotch of tree that looked at a wood breast under every leaf into scarlet figs if someone suddenly sneeze मतलब कि यह जो crotch word use किया गया है c-r-o-t-c-h of the tree crotch of the tree से compare किया है crotch एक body part भी होता है जो एक sexual image को present कर रहा है यहाँ पे मैं ज्यादा elaborate ना करके आपको to the point ही बोलूँगी अगर आप ज्यादा knowledge खेन करना चाहते है इसको literal meanings का search कर लिजे crotch का right that looked as if she brushed and under leave यहाँ पे in lines के through या जो crotch word यूज किया गया है यह दिखाता है कि किस तरह से point ने sexual image का use किया है वो बोलते हैं कि जो उनकी cousin है अब किसी भी male से मिलेगी तो वो you know sexual encounter में involved हो जाएगी इसकी बात करते हैं वो इस last paragraph में और मतलब एक अगर कोई suddenly sneeze भी होगी तब भी वो उस चीज में involved हो जाएगी मतलब indirectly you can say that कि वो इस तरीके से sexual relation में डूब चुकी है या फिर उस pleasure को जीना चाहती है कि अगर कोई उसे अर्जनबी भी बोलेगा to for intimation तो वो उसके साथ भी agree हो जाएगी शॉट में यही था कि जो first poem है उसमें क्या था कि वो बताते हैं कि जब वो four five के थे तो एक साथ बैठे थे village swing पर और उनके बीच एक sexual relation हो गया था and that time they both are innocent और उसके बद प्रेजिन की बात करते जो उनकी cousin है अब वो शहर में रहती है और वहां पर क्या search करती है बड़े बड़े शहरों में tree और sourcing को search करती है मतलब अपने उस जो उसने बच्पन में उस experience को फिल किया था उसे दुबारा से करना चाहती है इसी के बारे में है अब लाइन कवर करने से के बाद जो इंपॉर्टेंट जीजा जाती है यह यह पोईटिक दिवाइसे सो टेक्नीक दोनों बोलते है इसको जामनुजन मेंक्स यूस ओफ नंबर ऑफ पोईटिक टेक्नीक बहुत सही टेक्नीक का यूज किया है जैसे कि इन्होंने रेपिटिशन का है ईलिडरेशन का यूज किया है इन्जाइब में यूज का यूज किया है और कहां कहां पर दलेटर इदेста मोस्क्रैवली वीसी end of the line 6, line 6 की end में क्या था, she felt him, वो उन्हें महसूस कर रही थी, तो यह एक तरह का क्या है, यहां पे इनी सब चीजों का use किया गया है, अलिटरेशन का use कहां किया गया है, अलिटरेशन का use जब आपने poem देखी, तो poem में जब word था, first ही line में 4 और 5, 4 और 5 में दोनों में F का repetition हो रहा है, और यहां पे किसका use किया गया है, अलिटरेशन का, क्योंकि जो दोनों word है 4 और 5 वो एक ही alphabet से start होते हैं F, उसके बाद इसमें दुबारा से alliteration का use किया गया है, जो 6 और 7 लिखा गया है, तो 6 और 7 दोनों की जो starting है, वो S से है, यहां पे भी alliteration का use किया गया है, जो poem है, वो third person point of view से लिखी गई है, क्योंकि वो यहां पे यह नहीं बोलते हैं कि जो मैं हूँ, मैं भी उनके साथ था, वो बोलते हैं that he is also said against her, तो वो उसकी बात करते हैं, इसमें innocence को दिखाया गया है, इसको बहुत simple language का use करके present किया गया है, तो इस तरह से इसकी techniques जो हैं, वो complete होती हैं, मिलते हैं friends, next video में with a new poetry or question answer.